दोस्तों पिछले को समय से आप यूक्रेन और रूस के युद्ध से जुड़ी खबरे सुन रहे होंगे यही वज़े है कि आज कल ये दोनों ही देश चर्चा का विशय बने हुए हैं वैसे तो रूस के बारे में आप में से ज्याजा तर लोग जानते होंगे मगर यूक्रेन क नाम आप मेंसे कई लोग पहली बार यूद्ध जैसी चर्चा में सुन रहे होंगे आज यूद्ध के हालाद के बीच यूक्रेन में खत्रे के मोहल है लोग अपनी जान बचानी की कोसिस कर रहे हाला कि या हालाद यूक्रेन में हमेशा से नहीं थे को समय पहले यूक्रेन ब बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि यूकरेन कभी सोविय संग का हिस्सा था मगर साल 1990 में यूकरेन सोविय संग से अलग हो गया इसके बाद से ही इस देश ने दुनिया भर में अपनी पैचान बनाई भारत एक इस ब्रधान देश है इस विसे में सभी चानते हैं भारत की तरह यूकरेन भी अपने यहां होने वाली खेती के लिए जाना जाता है बतादे कि यूकरेन में लोग बड़ी संख्या में खेती करते हैं खेती यूकरेन की कमाई का एक अहम श्रोथ है इतना ही नहीं खेती के मामले में यूकरेन दुनिया भर में तीसरे नंबर पर आता है या खासियत भी यूकरेन को यूरोप के बाखी देशों से अलग बनाती है। दोस्तों यूकरेन यूरोप के सबसे बड़े देशों में से माना जाता है। जहां देश की 30% आबादी गाओं में रहती है, वही 72% आबादी सहरों में रहती है। यूकरेन के छे तरपल के हिसाब से यहां की आबादी काफी कम है मगर इसके पाउजूद भी तकनीकी मामलों में या है और यूरोपी देशों से किसी भी माइने में कम नहीं है दोस्तों लड़कियों की खुबसूरती का बड़ा क्रेज है यहीं वज़ा है कि लोग खुबसूरती के फैक्टर को भी ध्यान में रखते हैं बतादी की ऐसा माना जाता है कि दुनिया भर में सबसे खुबसूरत लड़कियां यूकरेन में रहती हैं इतना है नहीं यहां की ल यहां लोगों की भारी भीड देखने को मिलती है इस किले के अलावा भी यूक्रेन में कई अन्य किले भी मौजूद है जोस्तो भारत में बच्चों को मेडिकल कालेज में पढ़ना किसी संगर से कम नहीं होता है मगर यूक्रेन की मेडिकल सिच्छा दुनिया भर में फेमस है अन्य देशों के मुकाबले यूक्रेन में डाक्टरी की पढ़ाई करना काफिस हसता होता है यहीं वज़ा है कि हर साल हजारों विद्यार्थी भारत से यूक्रेन डाक्टर बनने का सपना लेकर जाते हैं और अपने सपने को पूरा करते हैं तो पूरी दुनिया में अगूठी बाएंहात में पहना जाती है मगर यूक्रेन में इसके उल्टा दाएंहात में पहना जाती है ऐसी ही कई और छोटी रित रिवाज हैं जो यूक्रेन में अलग होती है तो वैसे तो यूक्रेन में कई धर्मों के लोग रहते हैं मगर यहां पर सबसे ज़्यादा संख्या इसाईयों की है इसाई धर्म के लोग यहां बहुत संख्याग हैं इसके अलावा यहां मुस्लिमों की आबादी भी काफी ज़्यादा है ये थे यूक्रेयन देश से जुड़े कई रोचक तक थी जिनके बारे में आप में से कई लोग अंजान होंगे आपको हमारा यह वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक करो और सेर करो साथ ही ऐसी जानकारियों के लिए यूनी गुरू जी चैनल से जुड़े रहो तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए धान्यवाद